आज के छोटे से वीडियो में बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक रिक्वेस्टेड टॉपिक के ऊपर। आपको बताएंगे कि SMPS क्या होता है, किस तरीके से काम करता है, इसको कहाँ हम यूज़ में लेते हैं। और अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो देखा है जहाँ पे हमने कंप्लीट BLDC ceiling fan की वर्किंग आपको एक्सप्लेन किया था, जहाँ मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे हम SMPS को यूज़ में ले रहे होते हैं, तो वहाँ पे आपको मोटे मोटे तौर पर मैंने ये भी बताया था कि इस SMPS को हम यूज़ में लेते हैं कि AC को DC में कन्वर्ट करने के लिए। और मैंने ये भी बताया था कि भाई ये तो रेक्टिफायर से भी हमारा काम हो जाता है, तो फिर ये रेक्टिफायर से कैसे डिफरेंट है और इससे रिलेटेड बहुत सारी कन्फ्यूजन होते हैं, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो अगर आपको ये सारी बातें जानना है तो इस वीडियो को देखते रहिए, आपको कुछ नहीं है तो क्या बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। तो सबसे पहला सवाल तो हमारे दिमाग में यही आता है कि भाई ये SMPS होता क्या है। SMPS का फुल फॉर्म होता है switch mode power supply. ये कुछ इस प्रकार का दिखता है और आपके कंप्यूटर में भी जो SMPS use में ली जाती है जो कि ऐसा दिखता है वो भी लगभग सेम है, उसकी वर्किंग जो है लगभग सेम है और सर्किटरी वाइज थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने मिलता है, पर काम जो है दोनों का सेम ही है। क्या करता है ये काम, क्या करता है? तो बेसिकली ये दो काम करता है। एक तो जैसा कि मैंने बताया कि अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करता है, और दूसरा जो है ये रिक्वायर्ड डीसी वोल्टेज हमें देता है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि मान लीजिए आपके घर में कोई डिवाइस है जो 24 वोल्ट डीसी में ऑपरेट होता है, तो उसको चलाने के लिए आपको इनपुट में जो है 24 वोल्ट डीसी देना पड़ेगा। तो कैसे देंगे? आपके घर में तो 220 वोल्ट डीसी आता है, तो आपको सबसे पहले नेचर को चेंज करना पड़ेगा, एसी को डीसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो डीसी में कन्वर्ट कर रहे हैं तो आपको आउटपुट में क्या मिल जाएगा, 220 वोल्ट डीसी मिल जाएगा। बट हमें 24 वोल्ट डीसी चाहिए सिर्फ, तो आपको वोल्टेज के लेवल को भी रिड्यूस करना पड़ेगा। तो ये जो दोनों काम है ना, ये SMPS हमारा कर रहा होता है। तो आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा, यार ये तो हम ऐसे भी कर सकते हैं, हमको पता है हमारे पास ट्रांसफार्मर है, हमने पहले ट्रांसफार्मर लगा दिया, उसको 220 से जो है 24 में कन्वर्ट कर लिया, फिर ब्रिज रेक्टिफायर लगाएंगे, वहाँ पे हमने कन्वर्ट कर लिया डीसी में, और फिर फिल्टर सर्किट वगैरह लगा देंगे, फिर हमारा स्मूथ हो जाएगा, हमें आउटपुट में जो है 24 वोल्ट डीसी मिल जाएगा, वैसे भी ऑपरेट कर लेंगे। तो फिर हमें SMPS की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो देखिए SMPS भी जो है सेम काम कर रहा होता है, बट दोनों का जो करने का तरीका होता है उसमें डिफरेंस आता है, और इस डिफरेंस की वजह से आपको कई सारे फ़ायदे आपको SMPS में देखने मिल जाते हैं। जैसे कि काफ़ी कॉम्पैक्ट होता है, हल्का होता है, कहीं भी फिट हो जाता है, आपके सीपीयू के अंदर आपने फिट कर दिया SMPS को। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट होता है, ये अप टू 90% तक आपका एफिशिएंट होता है। और नॉर्मल जो ट्रेडिशनल वे है वो जो है आपका सिक्सटी, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट आपका एफिशिएंसी वो देता है, जहाँ पे ट्रांसफार्मर, रेक्टिफायर, फिल्टर सर्किट की मदद से आप कर रहे होते हैं। तो कोई भी सिस्टम अगर आपका 50% एफिशिएंट है उसका मतलब आपको समझ में आता है। मान लीजिए कि अगर कोई लोड आप कनेक्ट करके रखे हैं जिसकी रिक्वायरमेंट 100 वाट है, तो उसे चलाने के लिए आपको इनपुट में 200 वाट देना पड़ेगा, क्योंकि भैया ये जो ट्रांसफार्मर है, रेक्टिफायर सर्किट है, फिल्टर सर्किट है, ये जो है 100 वाट को डिसिपेट करने वाला है, हीट के फॉर्म में लॉसेस में कन्वर्ट करने वाला है, और सिर्फ 100 को ही जो है ये ट्रांसफॉर्म कर पाएगा, इसको जो है कन्वर्ट कर पाएगा। और इसी वजह से जो है हम अक्सर उसी सिस्टम को जो है यूज़ करना ज़्यादा पसंद करते हैं जो ज़्यादा एफिशिएंट हो।
कम से कम जो है लॉसेस में कन्वर्ट करे। और इस चीज़ को जो है प्रॉपर क्लासीफाई भी किया गया है। अगर आप इंजीनियरिंग में पढ़ते हैं तो आपको इस तरीके से पढ़ाया जाएगा कि जो power supply होता है वो दो प्रकार का होता है। एक तो जो है linear power supply कहते हैं और दूसरा हमारा switch mode power supply होता है। linear power supply वही जो मैंने आपको बताया ट्रांसफार्मर, रेक्टिफायर, फिल्टर सर्किट की मदद से जो हम लोग कर रहे होते हैं, तो वहाँ पे फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट आपको एफिशिएंसी मिलती है। और SMPS जो मैंने आपको बताया कि भाई ये seventy five to ninety percent efficient होता है। अब देखिए जो मैंने इतने सारे एडवांटेजेस आपको बताया कि ये इतना लाइट एंड वेट होता है, जो कम स्पेस लेता है, कॉम्पैक्ट होता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी एफिशिएंसी इसकी होती है, तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, मतलब इसको किस तरीके से बनाया गया है, इसके सर्किट के बारे में बात कर लेते हैं, साथ ही साथ इसकी वर्किंग को भी अच्छे से समझ लेते हैं। तो किसी भी SMPS को अगर आप खोलेंगे तो सबसे पहला जो चीज़ आपको मिलेगा वहाँ पे एक रेक्टिफायर सर्किट होगा, फिल्टर सर्किट होगा। फिर आपके दिमाग में फटाक से भी आया होगा यार वहाँ भी तो रेक्टिफायर सर्किट था, तो अभी पूरा आप सुन ले आराम से, फिर उसके बाद दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है और कैसे ये ज़्यादा एफिशिएंट है वो हर कुछ हम लोग देख लेंगे। तो ये रेक्टिफायर और फिल्टर सर्किट कर क्या रही होती है, तो जो भी हम इनपुट दे रहे होते हैं यानी कि 220 वोल्ट एसी हमने दिया, तो ये इस 220 वोल्ट एसी को उसने 220 वोल्ट डीसी में कन्वर्ट किया। और आप जानते हैं कि जब भी ब्रिज रेक्टिफायर आप यूज़ कर रहे होते हैं तो वो जो आउटपुट में हमें प्योर डीसी नहीं दे रहा हूँ, वो पल्सेटिंग डीसी देता है, यानी कि उसके अंदर कुछ ना कुछ एसी कंपोनेंट होता है। तो इसी वजह से जो हम फिल्टर सर्किट यूज़ कर रहे होते हैं कि वो क्या करता है, इस पल्सेटिंग डीसी को प्योर डीसी में कन्वर्ट कर रहा होता है। तो इसके बाद जो है हमारा चॉपर लगा हुआ रहता है। अब चॉपर क्या है भाई, इसे हम पावर इलेक्ट्रॉनिक स्विच की मदद से बनाते हैं, जिसे हाई फ्रीक्वेंसी स्विच भी कहा जाता है, जिसकी स्विचिंग फ्रीक्वेंसी के बारे में अगर हम बात करें तो ये 15 से लेकर के 50 किलो हर्ट्ज तक होता है। इसका मतलब आपको समझ में आता है, यानी कि एक सेकेंड में ये 15 से लेकर पचास हज़ार बार बंद चालू हो सकता है। जैसे आपके घर में जो नॉर्मल स्विच बोर्ड होते हैं तो उसको ऑन ऑफ करते हैं किसी भी उपकरण या अप्लायंसेस को ऑन करने के लिए, ऑफ करने के लिए। जैसे स्विच ऑन किया आपका फ़ैन ऑन होने लगा, ऑफ किया बंद हो गया, तो ऑन करते तो आपका सर्किट कंप्लीट होता है और आपका जो है करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये लॉजिक आपको समझ में आता है। तो आप एक सेकंड में कितना बार उसको बंद चालू कर सकते हैं, तो अगर आप अपनी पूरी भी जोड़ लगा दे तो मैक्सिमम 2 से 3 बार, उससे ज़्यादा जो है ह्यूमन के लिए पॉसिबल ही नहीं है कि मैनुअली वो ऑपरेट कर सके। तो ये जो स्विच है आपका पावर इलेक्ट्रॉनिक स्विच है, इसको हम इलेक्ट्रिकली ऑपरेट करते हैं, बंदा चालू बंदा चालू करते हैं। तो भाई इसको हमने यूज़ क्यों किया, यहाँ पे इसका क्या रोल है? तो यहाँ पे ये इस प्योर डीसी को वेरिएबल डीसी में कन्वर्ट कर रहा होता है। ये कैसे करता है, देखिए जैसा कि हमने बताया कि रेक्टिफायर के बाद हमने फिल्टर सर्किट लगाया तो फिर वो हमें प्योर 220 वोल्ट डीसी दे रहा होता है आइडियल केस में। अब इस प्योर 220 वोल्ट डीसी को हमने क्या किया, इस स्विच से निकाला, पावर इलेक्ट्रॉनिक स्विच। तो ये क्या करेगा, ये बंद चालू बंद चालू बंद चालू होगा। तो ये जब चालू रहेगा तो हमें आउटपुट में तो 220 वोल्ट देगा, और जब बंद होगा तो हमें ज़ीरो वोल्ट देगा, राइट। तो वैसे ही वो बंद चालू बंद चालू बंद चालू ऐसा होता रहता है और हम लोग को जो है 220 वोल्ट 0, 220 वोल्ट 0, 220 वोल्ट 0 इस तरीके का जो है हमें वेवफॉर्म मिलता रहता है, जिसका वेवफॉर्म जो है आप देख पा रहे हैं, आपको क्लियरली समझ में यहाँ पे आ रहा है। अब ऐसा हमने किया क्यों, ऐसा हमने इसलिए किया क्योंकि हम इस प्योर डीसी को वेरिएबल डीसी में कन्वर्ट करना चाहते थे।
अब देखिए ये एसी नहीं है, बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं और आपको इस तरीके से बताते हैं कि हम वापस से एसी में कन्वर्ट कर रहे हैं। एसी में कन्वर्ट नहीं हो रहा है। यहाँ पे एसी का मतलब क्या होता है कि वो अपने डायरेक्शन को बदले, पर यहाँ पे डायरेक्शन को वो बदलता नहीं है। यहाँ पे जो करंट फ्लो होता है वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो हो रहा होता है। एक बार फ्लो होता है, जब स्विच ऑफ होता है तो वो नहीं फ्लो होता है क्योंकि सर्किट जो है इनकम्प्लीट होता है। करंट फ्लो होने के लिए सर्किट हमारा कंप्लीट होना होता है, तो फिर वो ऑन हुआ तो फिर हमारा करंट फ्लो हुआ, फिर वो ऑफ हुआ, हमारा जो है करंट फिर फ्लो होना बंद हुआ। और उसी का वेवफॉर्म मैं दिखा रहा था कि कुछ इस प्रकार से हमें दिखता है। तो ये वेरिएबल डीसी हमें चाहिए क्यों? ये वेरिएबल डीसी हमें इसलिए चाहिए क्योंकि इसके बाद जो है हमने एक ट्रांसफार्मर लगा रखा है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा रखा है, जो वोल्टेज के लेवल को रिड्यूस करता है और हमें आउटपुट में जितना वोल्टेज चाहिए उतना वोल्टेज जो हमें करके ये देता है। अब देखिए एक क्वेश्चन मुझे किसी ने पूछा था कमेंट सेक्शन में कि अगर हम वेरिएबल डीसी देते हैं ट्रांसफार्मर को तो क्या वो वर्क करेगा? तो उनको तो उसी वक्त मैंने कमेंट में आंसर दे दिया था, बट आपको भी यहाँ पे क्लियरली समझ में आ गया होगा कि हाँ भाई, इस SMPS में जो ट्रांसफार्मर यूज़ में ले रहे होते हैं उसके इनपुट में हम वेरिएबल डीसी देते हैं। और ये आपका लाइव एग्जाम्पल है। अगर आपसे कोई पूछता है कि इस डीसी वेरिएबल डीसी को अगर हम इनपुट में दे ट्रांसफार्मर को तो क्या वो वर्क करेगा, तो आपका आंसर होना चाहिए डेफिनेटली हाँ, करना चाहिए, क्योंकि आपका जो बेसिक कंडीशन है ट्रांसफार्मर वर्क करेगा कि नहीं करेगा उसके लिए क्या है कि मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होना चाहिए। अब मैग्नेटिक फ्लक्स कैसे चेंज होगा? जब हमारे वाइंडिंग से जो करंट फ्लो हो रहा है वो चेंज होना चाहिए। तो यहाँ पे वेरिएबल डीसी में भी जो है हमारा करंट का वैल्यू चेंज हो रहा होता है, तो उससे बनने वाला जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी चेंज हो रहा होता है, और वो मैग्नेटिक फील्ड जब लिंक करता है हमारे कॉइल के साथ तो वो भी चेंज हो रहा होता है, यानी कि मैग्नेटिक फ्लक्स लिंकेज चेंज हुआ और आपका ईएमएफ इंड्यूस होगा और करंट फ्लो होगा। तो ये एक बेसिक कंडीशन है, अगर ये ट्रू होता है तो आप वेरिएबल डीसी दो या एसी दो, आपका ट्रांसफार्मर वर्क करेगा। अब चूंकि ये ट्रांसफार्मर की मदद से वोल्टेज लेवल को हमने रिड्यूस कर लिया, पर ये जो वोल्टेज लेवल है ये वेरिएबल है, इसमें एसी कंपोनेंट है, तो वापस से जो हम रेक्टिफायर और फिल्टर सर्किट को लगा करके इसको प्योर डीसी में कन्वर्ट कर लेंगे और हमें आउटपुट में प्योर डीसी मिल जाएगा। अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अब इस प्योर डीसी को वापस से हम जो एक फीडबैक लूप के थ्रू जो है हम वापस से जो चॉपर सर्किट था आपको वहाँ पे हम दे देते हैं, और इसी सिस्टम को हम क्लोज लूप सिस्टम कहते हैं, जो कंट्रोल सिस्टम में आपने पढ़ा होगा। बहुत सारे लोग अभी कंफ्यूज हो रहे होंगे यार ये फीडबैक लूप क्या है, तो आपको एग्जांपल से हम समझाते हैं। तो यहाँ पे आपके दिमाग में दो सवाल आ रहा होगा कि ये फीडबैक है क्या और इसका रोल क्या है। यहाँ पे हमें तो यहाँ पे आउटपुट मिल गया था, हमने फिर रेक्टिफायर फिल्टर सर्किट लगाने के बाद हमें अगर 24 वोल्ट चाहिए था तो हमें मिल गया था, तो इसको हम अपने लोड को दे देते, हमारा काम हो जाता। आप सही सोच रहे हैं, बट यहाँ पे कुछ मिस है जो मैं आपको एग्जांपल की मदद से अभी समझाने की कोशिश करता हूँ कि जैसा कि आप जानते हो कि आप बाइक चलाते हैं, राइट। अगर मैं आपको बोलता हूँ कि आपको 40 की स्पीड में बाइक चलाना है तो आप क्या करेंगे, आप एक्सेलरेटर घुमाते हैं, आपका स्पीड बढ़ता है, तो आप स्टार्ट करते हैं, आप ज़ीरो से जो है आप 10 में जाते हैं, फिर आपने देखा स्पीडोमीटर को कि अभी यार 10 पे ही मैंने चलाया, फिर हमने बढ़ाया, फिर उसके बाद जो है आप 20 तक पहुंचो, फिर आपने स्पीडोमीटर में देखा कि यार 20 ही पहुंचा, फिर आपने बढ़ाया, फिर देखा 30 पहुंचा, फिर आपने जोर से हाथ घुमाया तो फिर आप 50 पहुंच जाते हो, फिर बोलते हो अरे यार ये तो 50 पहुंच गया, फिर वापस से आप थोड़ा स्लो डाउन करते हो तो फिर 40 में आप पहुंच जाते हो, 40 की स्पीड में आपका चलना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से समझोगे कि आप कर क्या रहे थे, तो आपको अगर स्पीड बढ़ाना है या 40 पे चलाना है तो वो किसकी मदद से हो रहा था, आपका जो एक्सेलरेटर है उसकी मदद से हो रहा था, राइट। पर उसके साथ साथ आप मॉनिटर भी कर रहे थे अपनी आंखों की मदद से कि भाई मैं कितने स्पीड में चला रहा हूँ, क्या मुझे ज़्यादा घुमाना है या कम घुमाना है या अभी उसको स्लो करना है या बढ़ाना है। अगर आप देख रहे थे कि 20 में ही है अभी, तो आपको पता चल रहा है देख करके कि अरे यार अभी ये 20 में ही है, अभी मुझे और बढ़ाना, तो आपने उसके अकॉर्डिंग बढ़ाया और आपका 40 पे जो है चलना स्टार्ट हो गया। पर अगर मैं कहता हूँ कि आपका जो मीटर है वो ख़राब हो गया या आपका आँख ख़राब हो गया, तो अब अगर आप बाइक चलाते हो, अगर मैं कहता हूँ कि 40 की स्पीड में चलाना है तो आप फिर कैसे चलाओगे? आपके हाथ में तो एक्सेलरेटर है जिससे आपको पहुँचाना है 40, वो केपेबल है, बट क्या आप कर पाओगे? नहीं कर पाओगे, क्योंकि आप मॉनिटर नहीं कर पा रहे हो, वापस से वो देख नहीं पा रहे हो, अपने ब्रेन को आप वो सिग्नल नहीं दे पा रहे हो कि यार मुझे स्पीड ज़्यादा करना है या कम करना है, ये नहीं कर पाओगे, राइट। तो यही काम हमारा फीडबैक कर रहा होता है। फीडबैक हमें वापस से वो जो आउटपुट हमें मिलता है, यानी कि अगर हमें 24 वोल्ट चाहिए तो वो जो आउटपुट हमें मिला 24 मिला कि 23 मिला, वो वापस से हमारा चॉपर को देता है कि चॉपर हमें डिसाइड कर पाए कि भाई ये 24 ही है क्या, अगर कम है तो ये अपना जो है फ्रीक्वेंसी को चेंज करेगा ताकि आउटपुट में हमें एग्जैक्ट 24 मिल सके। तो ये था पूरा हमारा एक बेसिक SMPS के बारे में कि किस तरीके से उसका सर्किट होता है और वो किस तरीके से काम करता है। आपके दिमाग में एक सवाल अभी आ रहा होगा कि यार ये तो कितना कॉम्प्लिकेटेड है, हमारा वहाँ पे कितना इजी था, पहले ट्रांसफार्मर था, फिर रेक्टिफायर था, फिल्टर था, यहाँ भी तो वही सब हम यूज़ कर रहे हैं, वहाँ यहाँ भी तो हमने ट्रांसफार्मर यूज़ किया, हमने यहाँ भी रेक्टिफायर यूज़ किया, यहाँ भी फिल्टर यूज़ किया, और यहाँ पे बल्कि एक्स्ट्रा हमने चॉपर यूज़ कर रहे हैं, फीडबैक सर्किट यूज़ कर रहे हैं, तो हमारा सिस्टम तो और भी कॉम्प्लिकेट हो गया।
तो कायदे से देखा जाए तो इसको तो बहुत ही बड़ा होना चाहिए, हैवी होना चाहिए, बट हम तो उल्टा बोल रहे हैं कि भाई ये बहुत ही हल्का होता है, लाइट एंड वेट होता है, बहुत ही कॉम्पैक्ट होता है, छोटा होता है, कम जगह लेता है, कहीं भी फिट हो जाता है। तो इसके पीछे का क्या कहानी है, तो यहाँ से आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक नए कंसेप्ट के बारे में पता चलने वाला है। तो होता क्या है यहाँ पे देखिए एग्जैक्टली, तो जो ट्रांसफार्मर हम यूज़ में ले रहे होते हैं उसके साइज़ में डिफरेंस होता है। वहाँ जो linear power supply में जो ट्रांसफार्मर यूज़ में ले रहे होते हैं वो काफ़ी बड़ा होता है हमारे SMPS ट्रांसफार्मर के कंपैरिजन में। तो इसके पीछे का क्या रीज़न है? इसके पीछे का रीज़न ये है कि जो linear power supply में जो ट्रांसफार्मर हम यूज़ में ले रहे होते हैं उसके इनपुट में जो power आता है उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 50 हर्ट्ज़ होता है, और जो SMPS में हम ट्रांसफार्मर यूज़ में ले रहे होते हैं उसके इनपुट में जो power आता है उसका जो फ्रीक्वेंसी होता है वो कई किलो हर्ट्ज़ के ऑर्डर में होता है, यानी कि बहुत ही हाई फ्रीक्वेंसी में उसको हम ऑपरेट करवा रहे होते हैं। और जितना ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगा उतना ही जो है आप छोटा ट्रांसफार्मर बना सकते हैं सेम power रेटिंग के लिए। ये फ्रीक्वेंसी और ट्रांसफार्मर के साइज़ का जो है डायरेक्ट रिलेशन होता है, तो ये हमेशा भी याद रखिएगा। और ये रिलेशन आया कहाँ से, इसके पीछे का क्या रीज़न है, अगर इसको जानना है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। जितना ज़्यादा कमेंट रहेगा उतना जल्दी इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो हम बना देंगे।
आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको SMPS के बारे में कंप्लीट जो है आइडिया हो गया होगा। मैंने एक भी पॉइंट ऐसा नहीं छोड़ा है यहाँ से जो है आपका कंफ्यूजन रह जाता है। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करके बताइए, कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में बताएं। मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।